टाटा सफारी की नई फेसलिफ्ट होने वाली है लाँच जिसमें की पहली बार एडास जैसी फीचर आपको देखने के लिए मिलेगी और ये भी एक्सपेक्ट करा जा रहा है कि गाड़ी में 4x4 का पावर ट्रेंड भी देखने के लिए मिल सकता है तो स्वागत है आप सबका MW Hindi में चानल को अब तक सबस्क्राइब नहीं करें तो फट टैग से सबस्क्राइब कर दो और वीडियो को भी लाइक कर देना तो ये एक्सपेक्ट करा जा रहा है कि टाड़ सफारी की जो नई फेसलिफ्ट आने वाली है उसकी बहुत सारी स्पाई पिक्चर्स रिसेंटली निकल कर आई है जिसमें की एडास जैसी फीचर को अपडेट करा गया है और लुक में थोड़ी बहुत चेंजेस करी गई है जैसे की जो टेल लैंप से उसमें एक LED बार कनेक्टेड मिलेगी ब्रेक लाइट के साथ में और कहीं न कहीं आपको DRL में भी एक कनेक्टेड LED बार देखने के लिए मिलेगा और इन सब चीजों की अपडेट में प्राइज में भी कहीं न कहीं अपडेट देखने के लिए आपको मिलने वाला है जो की 16 लाक से एक सो रूम प्राइज इसके स्टार्ट होने वाली है तो 16 लाक से इसलिए स्टार्ट होने वाली है क्योंकि हो सकता है कि आपको 4x4 का देखने के लिए मिलेगी और optional में आपको success speed automatic transmission भी देखने के लिए मिलने वाली है गाड़ी में कोई खास changes तो नहीं रहने वाली लेकिन छोटे मोटी changes बहुत सारी रहने वाली है जैसे कि आपको panoramic sunroof देखने के लिए मिलने वाला है android auto connect and apple auto connect carplay आपको देखने के लिए मिलन इस phone charger pad भी आपको देखने के लिए मिलने वाला है air purifier मिलेगा air conditioner में भी आपको auto air conditioner देखने को मिलने वाला है और वहीं आपको cruise control की भी features देखने के लिए मिलेंगी इस बारी के facelift में और safety की बात करें तो safety में सबसे बड़ी update जो है वो है ADAS की रहने वाली है काफी time से अप और नहीं वीडियो करते हैं यही पर इंट फिर मुलकात होगी आपसे नेक्स वीडियो में जाने इस पहले चानल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और वीडियो को भी लाइक करते हुए जाए